C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है पाट बारह सुदामा चरित प्रिष्ट सडशट सीज पगाना जंगातन में प्रभु जाने को अही बसे केही ग्रामा धोती फटी सी लटी दुप्टी अरुपाएं उपानह को नहीं सामा द्वार खडो द्विज दुर्बल एक रहियो चकिसों बसुधा अभिरामा पूछत दीन दयाल को धाम बतावत आपनो नाम सुदामा ऐसे बेहाल बिवाइन सों पग कंटक जाल लगे पुनि जोए हाए महादुख पायो सखा तुम आए इते नकिते दिन खोए देखि सुदामा की दीन दसा करुणा करिकें करुणा निधिरोए पानी परात को हाथ चुयो नहीं नैनन के जलसों पगधोए कचु भावी हम को दियो सो तुम काहे न देत चापी पोटरी कांख में रहे कहो के ही हे तु आगे चना गुरुमा तु दयेतें लए तुम चाबी हमें नहीं दीने स्याम कहें मुस्काए सुदामासों चोरी की बान में होज्जू प्रवीने पोटरी कांख में चापी रहे तुम खोलत नाही सुधारस भीने पाँचिलिबानी अजोनत जोतुम तैसई भाबी के तंदुल कीने प्रिष्ट अडशट वह पुलकनी वह उठी मिलनी वह आदर की बात वह पठवनी गोपाल की कचून जानी जात घर घर कर ओडत फिरे तनक दही के काज कहा भयो जो अब भयो हरी को राज समाज हों आवत नाही हुतो वाही पठेयो ठेली अब कहीं हों समुझाए के बहुधन धरो सकेली वैसोई राज समाज बनेगज बाज घने मन संब्रम छायो कैंधों परेयो कहु मारग भूली कि फैरिके मैं अब द्वार का आयो मजायो पूछत पाने फिरे सबसों पर जो परी को कहु खोज न पायो कै वह तूटी सिछानी हती कह कंचन के अब धाम सुहावत कै पग में पनहीन हती कह लै गज राजहु ठाडे महावत भूमी कठोर परात कटे कह कोमल सेज पनीद न आवत कै जुरुतों नहीं कोदो सवां प्रभु के परताप ते दाखन भावत नरोत्तम दास प्रेश्न अभ्यास कविता से एक सुधामा की दीनदशा देखकर श्री कृष्न की क्या मनोदशा हुई अपने शब्द में लिखिए दो पानी परात को हाथ छुयो नहीं नैनन के जलसों पग धोए पंक्ती में वर्नित भाव का वर्नन अपने शब्दों में कीजिए तीन चोरी की बान में हो जू प्रवीने का उपर्योक्त पंक्ती कौन किस से कह रहा है ख इस कथन की प्रिष्ट भूमी स्पष्ट कीजिए ग इस उपा लंभ शिकायत के पीछे कौन सी पौरानिक कथा है प्रिष्ट उनहत्तर चार द्वारका से खाली हाथ लोटते समय सुदामा मार्ग में क्या-क्या सोचते जा रहे थे वह कृष्ट के व्यवहार से क्यों खीज रहे थे सुदामा के मन की दुविधा को अपने शब्दों में प्रकट कीजिए पांच अपने गाउन लोट कर जब सुदामा अपनी जोपडी नहीं खोच पाए तब उनके मन में क्या-क्या विचार आई कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए चे, निर्धनता के बाद मिलने वाली संपन्नता का चित्रन कविता की अंतिम पंक्तियों में वर्णित है उसे अपने शब्दों में लिखिए कविता से आगे एक, दुपद और दुणाचार भी सहपाटी थे इनकी मित्रता और शत्रता की कथा महा भारत से खोच कर सुदामा के कथानक से तुलना कीचिए दो, उच्च पद पर पहुँच कर या अधिक सम्रिध होकर व्यक्ति अपने निर्धन माता पिता भाई बंधों से नजर फेरने लग जाता है ऐसे लोगों के लिए सुदामा चरित कैसी चुनाती खड़ी करता है लिखिए अनुमान और कल्पना एक, अनुमान कीचिए यदि आपका कोई अभिन मित्र आप से बहुत वर्षों बाद मिलने आए तो आपको कैसा अनुभव होगा दो, कही रहीम संपती सगे, बनत बहुत बहुरीती, विपती कसोटी जे कसे, तेई साचे मीत इस दोहे में रहीम ने सच्चे मित्र की पहचान बताई है इस दोहे से सुदामा चरित की समानता किस प्रकार दिखती है? लिखिए भाशा की बात पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जलसो पगधोए उपर लिखी गई पंक्ति को ध्यान से पढ़िए इसमें बात को बहुत अधिक बढ़ा चढ़ा कर चित्रत किया गया है जब किसी बात को इतना बढ़ा चढ़ा कर प्रस्तुत किया जाता है तो वहाँ पर अतिश्योक्ती अलंकार होता है आप भी कविता में से एक अतिश्योक्ती अलंकार का उधारन छाटिए प्रिश्ट सत्तर कुछ करने को एक, इस कविता को एकांकी में बदलिए और उसका अभिने कीजिए दो, कविता के उचित सस्वर वाचन का अभ्यास कीजिए तीन, मित्रता संबंधी दोहु का संकलन कीजिए शब्दार्थ पगा पगडी जंगा धीला कुडता आही है लटी लटकना दुपटी अंगोचा, गमचा उपानह जूता द्विज ब्राम्हन चकिसों चकित विस्मित वसुधा प्रित्वी बिवायन पाउं की एडी का फटना अभिरामा सुन्दर जोए ढून्डना परात थाली की तरह का पीतल आदिधातू से बना एक बड़ा और गहरा बरतन पाचिली पिछला पुलकनी खुशी उमंग पठवनी भेजना विदाई बिलोकिबे देखना मजायो बीच में सुहावत सुन्दर भला लगना पनही जूता महावत हाथीवान जुरत जुटना प्राप्त होना अभी आप सुन रहे थे पाठ बारह सुदामा चरित प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत